हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका इस क्लास में जिसमें आप पढ़ने वाले हैं class 8 की English reader, जिसका चैप्टर है 4 A Visit to Cambridge, यानी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का घूमना या उसको देखना। ये चैप्टर हमने कम्प्लीटली इसका हिंदी मीनिंग आपको पढ़ा दिया है। आज की क्लास में कराने वाले हैं इसकी Exercise, जो चैप्टर है इसकी Exercise है, उसमें भी आपको सीखने के लिए मिलेगा। क्वेश्चन आंसर होंगे, फिल इन the blanks होगा, ग्रामर होगा। आइए समझते हैं वहाँ से हमें क्या सीखने के लिए मिलता है।
तो
फर्स्ट क्वेश्चन है आंसर the following question. दिए गए क्वेश्चंस के हमें आंसर देने। Name the book written by the Stephen Hawking. Stephen Hawking ने कौन सी पुस्तक लिखी थी, उसका आपको यहाँ पर नाम लिखना है। तो चैप्टर में आया था a brief history of time, यानी इतिहास, समय का इत-, संक्षिप्त इतिहास। हिंदी में ये कह सकते हैं समय का संक्षिप्त इतिहास या a brief history of time, इस नाम की पुस्तक उन्होंने लिखी थी। तो इसके आंसर में आप लिख देंगे the book written by Stephen Hawkins is a brief history of time. और सेकंड क्वेश्चन इसमें ये, what makes the differently abled people stronger according to the author. Author का मतलब होता है लेखक, यानी जो लेखक हैं इस चैप्टर के, उनके अनुसार ऐसी कौन सी चीज़ होती है जो डिफरेंटली एबल्ड, यानी ये कहिएगा जो दिव्यांग लोग हो, जो दिव्यांग लोग होते हैं उनके लिए कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा इंस्पायरेबल होती है जिससे वह प्रेरित हो पाए। तो इसमें लेखक ने ये कहा था, according to the author the only thing that make you stronger is seeing somebody like you achieving somebody something huge. यानी ऐसी चीज़ को देख करके, ऐसे व्यक्ति को देख करके आप ज़्यादा स्ट्रांग या इंस्पायर्ड होंगे जो आपके जैसा ही हो और उसने कुछ अपने जीवन में बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल कर रखी हो, बहुत कुछ बड़ा उसने कर रखा हो। तो आप इसके जवाब में ये लिख सकते हैं, according to the author the only thing that make you stronger is seeing somebody like you achieving something huge. तो ये बी का आंसर हो जाएगा। सी में आप लिखेंगे, अ, सी, अ, क्वेश्चन है what is the scientist message for the disabled. जो डिसेबल्ड लोग होते हैं उनके लिए ये स्टीफन हॉकिंग का क्या मैसेज था। तो उन्होंने ये कहा था कि आप उस पर कंसंट्रेट करिएगा जो अभी आपके पास बचा हुआ है। जैसे जो दिव्यांग लोग होते हैं यानी विकलांग होते हैं, उनका शरीर का कोई ना कोई अंग अक्षम हो जाता है जो काम नहीं करता है। तो उन्होंने ये कहा था हमें उस पर ना ध्यान देकर के हमें उस पर ध्यान देना है जो आपके पास अब बचा हुआ है, उस पर आप कंसंट्रेट करें। तो उन्होंने ये कहा था, आप इसके जवाब में ये लिखेंगे, scientist message for disabled people is that they should concentrate on what they are good to, अर्थात उन चीज़ों में कंसंट्रेट करें जिसमें वो अच्छे हैं। डी क्वेश्चन ये है the writer expresses his great attitude gratitude to the Stephen Hawkins, what is the gratitude for. मतलब लेखक का उन स्टीफन हॉकिंस के प्रति क्या एक ग्रेटिट्यूड था, यानी वह उनके क्यों कृतज्ञ थे, एहसानमंद क्यों थे। तो केवल एक यही चीज़ है कि उनसे उनकी मुलाकात हुई थी। और भी कुछ पॉइंट हो सकते हैं, लेकिन अगर आप ये लिख देंगे कि उनकी जो मुलाकात हुई थी वही उनके प्रति उनका ग्रेट एटीट्यूड था कि वो हमसे मिले और हमारे लिए आधा घंटा निकाला। तो आप इसमें लिख सकते हैं the writer the writer expresses his great gratitude is that he had met Stephen Hawking. इतना आप इसके जवाब में लिख सकते हैं। तो ये थे इसके क्वेश्चन आंसर। और आगे Exercise में देखते हैं, वर्ड पावर में भी कुछ है। और ये वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है, यानी one who can not see, जो व्यक्ति देख नहीं सकता है वह ब्लाइंड कहा जाता है, यानी अंधा। One who can not hear, जो सुन नहीं सकता उसे डीफ कहते हैं, अर्थात बहरा। One who can not speak, जो बोल नहीं सकता उसे डम्ब कहते हैं, यानी गूँगा। One who can not walk, जो चल नहीं सकता उसे हम क्या कहते हैं, lame, L A M E, lame is लंगड़ा। और one who can not read और राइट, जो लिख पढ़ नहीं सकता वो अनपढ़ होता है, अर्थात इलिटरेट। तो ये वन वर्ड सब्सटीट्यूशन होते हैं, यानी एक शब्द में आंसर देना। और नेक्स्ट क्वेश्चन टू है इसमें, look at the following words. ये कहा गया बाक और स्टिक, इन्हें मिलाकर के हम एक शब्द फ्रेज जैसा बना सकते हैं। जैसे can you create a meaningful phrase using both these words, इन दोनों वर्ड्स का यूज करके हम एक फ्रेजल वर्ड बना सकते हैं। जैसे it is simple adding I N G, I N G जैसे बार्किंग स्टिक, चलने वाली छड़ी। तो इस प्रकार से आपको कुछ शब्द दिए गए हैं, उन्हें भी मिला करके आपको बनाना। यहाँ पर रीड सेशन गिवन है तो आपको लिखना है रीडिंग सेशन। स्माइल फेस को आपने आपको लिखना है स्माइलिंग फेस। रिवॉल्व चेयर का मतलब लिखना है रिवॉल्विंग चेयर, घूमने वाली कुर्सी। और बाक टूर का हो जाएगा बार्किंग टूर। डांस डॉल का मतलब हो जाएगा डांसिंग डॉल। और विन चांस का मतलब हो जाएगा विनिंग चांस, यानी जो पहला वाला शब्द है उसके सभी में आप I N G लगा देंगे और दूसरा वाला सेम लिख देंगे, जैसे यहाँ पर लिखा गया ए बार्किंग स्टिक। नेक्स्ट है लैंग्वेज प्रैक्टिस का क्वेश्चन। यहाँ पर हमें यूज करना है नाइदर नॉर। नाइदर नॉर का मतलब होता है ना ही ये और ना ही वो। तो use neither nor to join the pair of the sentences given below. One has been done for you, एक किया गया है और हमें खुद करने हैं। जैसे I do not eat candy, मैं कैंडी नहीं खाता। I do not eat cake, मैं केक नहीं खाता। तो हमने अलग अलग दो शब्दों में कहा कि मैं कैंडी नहीं खाता, मैं केक नहीं खाता, तो सीधा यही कह देते कि ना ही मैं कैंडी खाता हूँ और ना ही केक। तो उसी को हमें लिखना है कि neither do I eat candy nor cake. ठीक, तो इसी आधार पर अब जो हमें क्वेश्चन गिवन है वो लिखने हैं। I do not like swimming, मैं, हमें तैरना अच्छा नहीं लगता है। I do not like fishing, हमें मछली मारना भी अच्छा नहीं लगता। तो सीधे हम ये कह देंगे ना तो हमें तैरना अच्छा लगता और ना ही मछली मारना। तो इसमें लिखेंगे neither do I like swimming nor fishing, केवल इतना लिखना है, neither do I like swimming nor fishing. Next है he did not come, he did not call, वह आया नहीं, उसने फ़ोन नहीं किया, मतलब ना तो आया ना फ़ोन किया। तो इसमें आप क्या लिखेंगे, ना ही वह आया और ना ही उसने फ़ोन किया। तो ये यहाँ लिखेंगे neither did he come nor call. He does not drink, he does not smoke, वह पीता नहीं है। ही डज नॉट स्मोक मतलब वह पीता नहीं है और वह स्मोकिंग यानी बीड़ी सिगरेट भी नहीं पीता है। ड्रिंक का मतलब यहाँ शराब पीने से है और यहाँ स्मोक मतलब से धूम्रपान करने से। तो इसमें लिखेंगे neither does he drink nor smoke, does का डज ही रहेगा। She did not like Rome, she did not like Paris, उसे ना ही रोम पसंद था और ना ही पेरिस पसंद था। वह ना ही रोम पसंद करती थी, वह ना ही पेरिस पसंद करती थी। हम इसमें ये कह देंगे उसे ना ही रोम पसंद था और ना ही पेरिस। तो इसमें लिखेंगे neither did she like Rome nor Paris. तो ये खाली जगह में इस प्रकार से लिखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूज ऑल और बोथ। ऑल का मतलब होता है सब, बोथ का मतलब होता है दोनों। इन दोनों ऑल और बोथ का यूज करके ये खाली जगह हमें भरनी है। जहां पर सेंस दोनों का आएगा वहाँ बोथ भरेंगे, जहां पर सेंस सबका आएगा वहां पर ऑल भरेंगे। हैज ही टू ब्रदर्स, देखो टू I गया तो हमें बोथ ही लिखना है। Both are lawyers, he has two brothers, both are lawyers. उसके दो भाई हैं, दोनों लॉयर हैं यानी वकील हैं। More than ten persons called, more than ten persons called, दस से ज़्यादा लोगों ने बुलाया, तो अब ज़्यादा आदमी हो गए दो से, तो all of them wanted to see you, वे सभी आपको देखना चाहते थे, तो ऑल भरेंगे इसमें। अब यहाँ पर they cheered the team, team में अधिक लोग होते हैं तो ऑल भरेंगे, they all cheered the team. अब पेरेंट्स तो दो ही लोग होते हैं मम्मी पापा, तो हम बोथ भरेंगे। Both her parents are teachers, दोनों उसके पेरेंट्स टीचर यानी मम्मी पापा, दोनों से मतलब है mummy papa. How much have you got, give me. अब देखो how much लिखा हुआ, तुम्हें, तुमने, तुम्हें कितना मिला वो सब हमें दो, तो all of it, give me all of it. तो जहाँ दो का सेंस आता है वहाँ बोथ भरेंगे, जहाँ दो से अधिक यानी सबका सेंस आता है वहाँ ऑल भरेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी प्रकार से है। नेक्स्ट में हमें भरना लेट्स और लेट्स। एक लेट्स होता है एल ई टी एस और एक लेट्स में लगता है एपोस्ट्रोफी। तो ये लेट्स का मतलब होता है जैसे उसको कोई काम करने दिया, एक तरीके से परमिशन के तौर पर होता अलाउ। लेट्स हिम गो, उसे जाने दो, ठीक। तो ऐसी ही आपको परमिशन जैसी, जैसे अनुमति जैसा सेंस आ रहा होगा तो एल ई टी एस भरेंगे। और जहाँ पर ऐसा सेंस आ रहा हो जहाँ सलाह दी जा रही हो, आइए खेलने चलते हैं, आइए खाना खाते हैं, तो L E T apostrophe S वाला भरेंगे, ठीक। तो देखिएगा इसमें आगे क्वेश्चन दिए गए हैं और ये अंतिम क्वेश्चन है इस Exercise का। Now complete the following sentence using let's और लेट्स। जैसे his mother him watch TV till midnight, उसकी माँ ने उसे आधी रात तक टीवी देखने दी, यानी अनुमति दे दी देखने की, अलाउ कर दिया, तो लेट्स भरेंगे। Hope for the best, let's hope for the, let's का मतलब होता है लेट अस, आइए, होप फॉर द बेस्ट, अच्छे होने की आशा करें, तो लेट्स भरेंगे। See what is on the menu, आइए देखते हैं कि मेनू में क्या है, तो यहाँ भी लेट्स भरेंगे एपोस्ट्रोफी वाला। The teacher lets the children play, teacher ने बच्चों को खेलने दिया, तो यहाँ एक तरीके से परमिशन के तौर पर है, तो एल ई टी एस भरेंगे। He lets his dog go to go out, उसने अपने कुत्ते को, वह अपने कुत्ते को बाहर जाने देती है, तो उसको अलाउ करती है बाहर जाने के लिए, घूमने के लिए, तो एल ई टी एस भरेंगे। और गो फिशिंग, अब यहाँ पर आइए मछली मारने चलते हैं, तो एक तरीके से यहाँ क्या है, सजेशन है, सलाह है, तो एपोस्ट्रोफी एस भरेंगे, यानी L E T apostrophe S, let's go fishing. तो इस प्रकार से exercise A Visit to Cambridge chapter 4 भी कंप्लीट विद Exercise हो जाता है। आशा करता हूँ आपने समझा होगा। इस क्लास में इतना ही, दैट्स ऑल।